Exam postpone हो गया क्या दोबारा, या एग्जाम को 50% syllabus Reduced Hogya? यार यही सारी एम्बिग्यूइटीज क्लियर करने मैं आपके लिए एक अपडेट लेके आया हूं। तो यार अभी CBSE के spokesperson जो होते हैं ना, फॉर एग्जांपल जो मीडिया से बात करते हैं, उनके थ्रू न्यूज आई है। जागरण जोश करके एक वेबसाइट है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें फोर इंपॉर्टेंट, देख लो, फोर इंपॉर्टेंट Updates मैं आपके लिए लेके आया हूं। ये कुछ कुछ Updates हमारे Boards exam से रिलेटेड है, Class 10th और Class 12th से रिलेटेड है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Perfect, four important Updates next पांच मिनट में खत्म करेंगे, ध्यान से समझेंगे क्या है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो एम्बिग्यूइटी की रिड्यूस हो रहा है या नहीं हो रहा, तो अभी तक ये न्यूज आई है कि your CBSE course for class 9th, for class 10th and class 12th is not being reduced. अभी तक ऐसी कोई न्यूज नहीं है कि Reduced हो। अभी तक spokesperson देखो क्या बोल रहे हैं। Spokesperson इज सेइंग कि CBSE media in charge Rama Sharma, Rama Sharma है इनका नाम, told the media house that no decision regarding reducing 50% syllabus. ऐसा बोला जा रहा था ना कि अब 50% syllabus आएगा सिर्फ, ऐसा कोई नहीं होने वाला, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। हमारा पहले 30% रिड्यूस हुआ था, इसका मतलब 70% syllabus आ रहा था। तो अब उस ख्यालों में मत रहो कि ये 70, पहले 70 आ रहा था, अब 50% आएगा तो हमें और कम पढ़ना पड़े, और कम पढ़ना पड़ेगा। तो यार प्लीज इसको आप ध्यान में रखो कि हमें ज्यादा से ज्यादा मेहनत करनी है। 70% अभी तक के लिए कंफर्म है, आगे कुछ आ जाए तो पता नहीं है। CBSE is known for you know rolling out these notification at the very end point, पर आपको ऐसे डिलेमा में नहीं रहना कि यार हम कम पढ़ के चले जाते हैं, क्या पता 50% रिड्यूस हो जाए। तो अभी अगर ऐसी कोई नोटिफिकेशन आई है that it has not been reduced till now, इसका मतलब समझ लो यार हमारे रिवीजन भी शुरू होने वाला है। दिसंबर तक आपका एक फुल कोर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए। दिसंबर के बाद या नवंबर एंड के बाद आपका रिवाइज करना शुरू हो जाना चाहिए। आपका शेड्यूल कुछ ऐसा होना चाहिए कि हम इन 70%, यार already we are in a blessing right now, क्योंकि हमें 70% प्रिपेयर करना पड़ रहा है सिर्फ, समझ रहे हो। तो आपका नवंबर एंड तक syllabus कंप्लीट हो जाना चाहिए। वन रिवीजन दिसंबर और जनवरी में, और last mocks paper, sample papers हमें करने हैं फरवरी में। इसी के ऊपर आगे बात करते हैं। CBSE is seeking opinions. यार जितने भी स्कूल्स के साथ वो कंसल्टेशन में ही CBSE कोई भी डिसीजन निकालता है, बट अभी के लिए कोई भी syllabus Reduced नहीं है, अभी तक के लिए कोई भी syllabus reduction नहीं है। एक और बात, नो एग्जाम postponement. देखो ये बात, तीन बातें चल रही थी। फर्स्ट इज या तो syllabus Reduced कर दो, या एग्जाम पोस्टपोन कर दो, या स्कूल्स दोबारा से रीओपन कर दो। तो देखो स्कूल्स रीओपन तो हो रहे हैं, बट ज्यादा बच्चे वहां जा नहीं रहे यार, सबको अपने घर का कंफर्ट मिल गया है, सबको ये और एनवायरनमेंट मिल रहा है रहने के लिए। तो साढ़े छह महीने से जब तुम एक काम करो, एकदम तुम्हें कहे नहीं नहीं आप स्कूल आ जाओ, तो एकदम थोड़ी डिफिकल्टी होती है, स्पेशली उनको जिनका Boards का प्रेशर है जिनके ऊपर। यार Class 10 और Class 12 की बात कर रहा हूं यहाँ पे, there is no exam postponement till now. इसमें बोल रखा है, हमारे पास पहले भी एक नोटिफिकेशन आई थी, उसमें बोल रखा था कि एंड ऑफ फरवरी या मार्च बिगिनिंग में हमारे exams शुरू हो जाएंगे। ये भी मीडिया spokesperson से ही आई है, CBSE के जो spokesperson है उन्होंने ही ऐसा कुछ हिंट दिया है। परफेक्ट। फिर आते हैं कि sample papers, यार sample papers आउट हो चुके हैं CBSE की website पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इनफैक्ट मैं सारे के सारे sample papers ट्राई कर रहा हूं कि LearnKaro Classes 9 to 12 में जरूर कराए जाएं आप सबकी रेफरेंस के लिए, ताकि हमें यार कोई भी केस बेस्ड हो, कोई भी marking scheme हो, उसको समझने में डिफिकल्टी ना हो। तो नवंबर स्टार्टिंग से हमारे sample papers भी सॉल्व हो रहे होंगे। अगर आप इस समय ही sample paper सॉल्व करे जा रहे हो तो यार मेरे हिसाब से आपकी स्ट्रैटेजी बहुत रॉन्ग है। यार पहले हमें पूरा syllabus कंप्लीट करना है, उसको रिवाइज करना है, फिर sample papers करना शुरू करना है। इसकी वजह से ही मैं Live Lessons लेके आ रहा हूं, वीडियोस लेके आ रहा हूं, ताकि आप sample papers अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, चाहे वो Boards के exams के पहले हो, चाहे वो नवंबर में हो, चाहे वो दिसंबर में हो, आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से sample paper सॉल्व कर पाओ और क्विकेस्ट वे में। परफेक्ट। इसमें sample papers आ गए हैं, उसमें हमारी marking scheme भी आ गई है। फिर CBSE based problems, for example case based problems आने शुरू हो गई है हमारे पास, कि मतलब अब हमारा ध्यान थ्योरी से हटके प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में जा रहा है। ये तो यार Boards के exams के पैटर्न से आप समझ गए होंगे कि केस बेस्ड प्रॉब्लम्स के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और आखिर में यार जितना भी syllabus बन रहा है, जितने भी मॉक्स पेपर बन रहे हैं, जितने भी sample papers आउट हो रहे हैं, जितने भी CBSE की नोटिफिकेशन आ रही है, सारे Reduced syllabus को रिलेटेड है, which is 70%। तो प्लीज पढ़ना शुरू कर दो, रिवीजन शुरू कर दो। एक बार कोर्स कंप्लीट हो जाना चाहिए नवंबर एंड तक। नहीं हुआ सारी वीडियोस देखो, सारे लेसन देखो, Live Classes देखो, क्विजेस देखो, आपका सारा रिवीजन हो जाएगा। और लास्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है यार, हमने एनसीईआरटी पूरी कर रहे हैं, Class 10 के लिए भी कर रहे हैं, Class 12 Humanities और Commerce दोनों के लिए कर रहे हैं। तो Live Classes यार आनी शुरू हो जाएंगे आपको अक्टूबर एंड नवंबर स्टार्टिंग में आपको सारी Live Classes मिल रही होंगी। एनसीईआरटी पे हमारा पूरा ज्यादा फोकस है, क्योंकि यार 80 टू 90% हमारा कोई भी सब्जेक्ट उठा लो आप, दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट किसी भी बोर्ड का उठा लो, एनसीईआरटी से आता है। एनसीईआरटी से आना है, एनसीईआरटी बेस्ड तो जरूर आता है। तो हमें समझना पड़ेगा कि हमने एनसीईआरटी कर रहे हैं, जितने भी लेसन आपको मिल रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के, लीगल स्टडीज के, business studies, economics, social science, सारे के सारे एनसीईआरटी बेस्ड हैं। फिर हम प्रीवियस ईयर्स पेपर्स करेंगे। अभी मैंने बताया आपको, मैं प्रीवियस ईयर्स पेपर्स डालूंगा, sample papers डालूंगा, मॉक पेपर्स डालूंगा जो लेटेस्ट पैटर्न से बिलोंग करेंगे। केस स्टडीज की एक अलग सीरीज आएगी जो आप सबके लिए अवेलेबल होगी। फिर इंपॉर्टेंट वन मार्कर्स होंगे। यार important one markers in terms of quizzes हैं, जिसमें आपके फिल इन द ब्लैंक्स है, ऑब्जेक्टिव टाइप है। ये ऑलरेडी हम वीकली ऑलमोस्ट 2-3 क्लासेस ले रहे हैं, Live Class ले रहे हैं। तो अगर आपने चेक नहीं किया तो प्लीज चेक करो, चैनल को Subscribe करो। और शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन यार हमेशा ना देखना जब भी आप, हमेशा कुछ प्रोबेबिलिटी होती है कि हमारे Boards में इस बार कौन सा क्वेश्चन आने वाला है, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये समझना, इस, इसको बात को समझने के लिए एक एवरेज बच्चा भी बहुत अच्छा स्कोर कर लेता है। तो अगर हमें शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस पता होंगे तो यार बल्ले बल्ले हो जाएगी। वो शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस कब बताऊंगा? वो मैं आपको बताऊंगा नवंबर एंड में, क्योंकि तब मोस्टली बच्चों का हो जाता है कोर्स कंप्लीट। जिनका कोर्स कंप्लीट नहीं भी हुआ वो हां समझ पाएंगे कि यार हमें अब स्ट्रैटेजी रिवैम्प कैसे करनी है। यार टॉपिक वाइज मत पढ़ो, क्वेश्चन वाइज पढ़ो। तो शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस जो एस्टिमेटेड हैं कि आ सकते हैं Boards में, वो आपको मिल जाएंगे। और लास्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ये सारी हमने बात कर ली है। तो ऑल द वेरी बेस्ट, भगवान करे आपके बेस्ट Boards जाएं, आप अच्छे से प्रिपेयर करो। ये सारी नोटिफिकेशन है, ये जितनी भी अपडेट आती रहेगी CBSE से मैं आपको देता रहूंगा। Have a great day. Channel को सब्सक्राइब नहीं है तो कर लो, क्योंकि मजा आने वाला है, सारा कोर्स कंप्लीट कर देंगे। हमारे टारगेट 100 में से 100 है और हम ला के दिखाएंगे। Have a great one, bye bye.